आए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी-फिफ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब lowest point पे market थी तब 23 मार्थ 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए दो जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए nifty के मुकाबले तीन जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए nifty के मुकाबले चार हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share nifty से better है या नहीं यानि की पहले तीन points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1 जानुवरी 2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हूँ एक लाग रुपए हो गये मार्च में इस investment की value हो गई और करंट share investment की value है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए nifty 50 shares में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करण Nifty 50 इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है Nifty में एप्रिसेशन ज्यादा हुआ है इसलिए 1 पॉइंट Nifty ने जीत लिया है 2 पॉइंट Nifty ने जीता 3 पॉइंट Share ने जीता आधी मैच में किसने ज्यादा रंग बनाए ये इंपोर्टन है लेकिन मैच कम्प्लेट होने पर स्क्या स्कोर बोड है ये सबसे ज्यादा इंपोर्टन है Overall Nifty जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये Share और Nifty का Index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी Value कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से Fixed Deposit की होती तो आज उसकी Value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का Return दिया ये Share ने कितने परसंटेज का Return दिया ये Comparison है 1st January 2020 से आज तक की यहाँ पर Share मजबूत रहा ये Comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर Share मजबूत रहा ये Comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर Share मजबूत रहा Thank you